तो या आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं A.U. Small Funnets Bank के बारे में अगर आप A.U. Small Funnets Bank में खाता खूल भी की सोच रहे और आपको लग रहा है कि यार A.U. Small Funnets Bank कैसा Bank है इसमें हमें अकाउंट खूलना चाहिए या फिर नहीं खूलना चाहिए कितना चार्ज लेती है ये बैंक कौन-कौन से वेनिफिट देती है और इस बैंक में हमारे लिए कौन-कौन से नुकसान उठाने पड़ सकते हैं अगर हम इस बैंक में खाता कौलते हैं अगर आपको हमारे दुबारा दीकर जाने कर यह अच्छी लगती है तो आप मुझे सपोर्ट करिएगा चेनल पर अगर आप न्यू है सब्सक्राइब करिएगा अभी वीडियो पसंद आया तो यह लाइक करिएगा चलिए अब बढ़ते हैं हम अपने टॉपिक क्यूर तो सब से सपैलेब करते हम ऐइसमॉल पान 이걸 बेंक कैसा बैंग मर्धर कियसा बैंक है और ऐखेखेट उमाल ठाट बैंक में आपको दeना में जाती कि जो आपको एक बड़ी बेंक मिलती है या पिस सरकारी बेंक मिलती है इसमें मिल जाएगा। इस बैंक में आपको चेक बुक मिल जाएगी यहाँ पर आपको सारी सुधाय मिल जाएगी बस ये बैंक क्या होता है अभी छोड़ा छोटे लेबल पर होता है इसलिए इसका नाम small finance रख दिया है लेकिन service के मामले में a small finance bank बड़े बड़े बैंकों को टककत दे रहा है चलिए आप समझ लेते हैं इस बैंक के कुछ फाइदे तो a small finance bank में सबसे पहला जो फाइदा होता है आप लोग को वो होता है इसमें घर बेठे जीरो बैलेंस अकाउंट ऑपन करने का जैसे कि आप जानते हैं हर बैंक में आज कल आप प्राइबिट बैंकों में जाएंगे तो आप को कुछ ना कुछ minimum balance रखने का जो है criteria होता है कि उसमें आपको इतना balance रखना होगा तब आपका खाता खुलेगा लेकिन इस बैंक में तो ऐसा कुछ है ही नहीं अगर आप इसका जो zero balance वाला खाता है यह घर वेडे ओपन करते हैं तो जो online आपका खाता खुलता है इसमें वो ब्रांच में जाकर के open कराते हैं तो जरूर आपको इनके खाते में minimum balance रखना पड़ेगा monthly average के हिसाब से जो भी इनका आपके ब्रांच के अनुसा जो यहां पर monthly average वाला खाता होगा कहीं आपको 5000 तो कहीं 3000 इस प्रकार से जो भी आप account अपन कराएंगे अलग-अलग प्रकार से खाते हैं तो आपको इनमे minimum balance रखना होगा लेकिन अगर online खाता खोलते हैं आप तो आपको किसी प्रकार का कोई प्रियापर minimum balance नहीं रखना होता है अगर आप online खाता खोलना चाहते हैं तो आपको link मिल जाएका description में आप खोल सकते हैं किसके लाबाद जो इसका online खाता को उसके बाद आपका ये खाता खुल जाएगा एक फाइट पीपर पे आपको साइन करने होंगे पांच मिलिट का टाइम लगता है घर बेटे बेटे आपका खाता ओल लाइन हंडेट परसेंट डिजीटल प्रोसेस से ओपन हो जाता है इसके लावा इस बेंक में आपको ATM कार् लिंक करके UPI से payment कर सकते हो बड़ी वासानी से आप UPI का भी लाव ले सकते हो बाकी आप इस बेंक में एनी एपटी, RTGS, IMPS इस प्रकार की सुबधा का लाव ले सकते हो और आप इससे money transfer कर सकते हो इसके लावा इस बेंक में आपको customer support मिल जाता है अगर आप कोई problem आती है तो लेका होगा अभी तक जो भी bank में आपका खाता होगा उस bank में आप लोगों को तीन महीने में interest मिलता होगा लेकिन a small finance bank कैसा bank है जो आपके zero balance वाले खाते पर भी आपको monthly interest देता है महीना कतम होते ही आपका जो ब्याज बनता है आपके रखे पैसे पर वो ब्याज आपके saving ख तो यहाँ पर आपको credit card भी मिल सकता है a small finance bank के बहुत सारे credit card आते हैं जिन मेंसे कुछ credit card free होते हैं तो अगर आपको credit card चाहिए तो आप जरूर इस bank में खाता खुलवाईएगा क्योंकि यहाँ पर आप लोग को pre-approved credit card का offer मिलने के chance बढ़ जाते हैं किसी bank में अगर आपका खाता खुला होता है तो bank के पास आपकी जानकारी होती है और आपको credit card मिलने के chance जादा होते हैं इसके लाबा a small finance bank loan provide कराता है तो अगर आपको loan की जरूरत है और आपका खाता है a small finance bank में तो आपको यहाँ पर बड़ी आसानी से loan भी मिल सकता है तो अगर आपको loan चाहिए या credit card चाहिए तो आपको जरूर a small finance bank में account खुलवाना चाहिए आपको बिवन परकार के offers इस परकार के देखने को मिलते रहेंगे आपके saving खाते पर इस small finance bank आपको 5-7% तक का ब्याज देता है आपके रखे पैसे पर और वो भी हर महीने देता है लेकिन यह ब्याज हर 3 महीन में घर्टा बढ़ता रहता है तो जब भी आप अपना खाता खोल रहे हैं तब आप अपने interest को check कर लिजीगा बाकी आप a small finance bank का कोई काम कराने के लिए ब्रांच में जाते हो तो काफी अच्छा आपको service देखने को मिलेगा ब्रांच में भी आपका ब्योहार बहुत बढ़ बात करते हैं सबसे पहला आपको यहां पर चार्ज होता है जो कि होता है डेविट कार्ट का अगर आप a small finance bank में physical debit card लेते हैं तो आप लोगों को इसमें 150 रो पलस जेस्टी का चार्ज देना होगा और a small finance bank में आप लोगों को instant virtual debit card नहीं मिलता है a small finance bank के debit card पर आपको पांच transaction बिलकुल फिरी मिलते हैं आप किसी भी दूसरी bank के ATM machine पर जागर के अपने debit card से पैसे को निकाल सकते हैं आपको कोई charge नहीं लगेगा 5 transaction के अलावा आप लोगों को यहां पर charge देना होता है बाकी जो यहां पर चार्ज होते हैं वो लगबग सभी bank कों में same होते हैं तो यहा उन कुछ अलग हैं तो RBI ने इनके खाते पर कुछ condition लगा रखी है कि a small finance bank का खाता कोई भी customer तभी open का सकता है जब उसके आसपास छित्र में a small finance bank का branch होगा अगर आपके आसपास कोई AU bank का branch नहीं है तो आप इस bank में खाता नहीं खोल सकते हो अगर इस वीडियो को देखकर क जैसे आप लिंक पर क्लिक करोगे आप इनकी website पहुंच जाओगे वहां पर आपको मॉइल नमर डालना होगा अधर नमर डालना होगा और आपके मॉइल नमर पर ODP आएगा अधर कार्ट से मॉइल नमर लिंक होना चाहिए और आपको डारेक्ट ही विसक जनकार देने के हैं तो बुलकुल अगर आपका खाता यहां पर खुल रहा है तो आपके लिए एक बहुत अच्छी रहेगी क्योंकि आजकल मार्केट में ऐसी बहुत कम देखने को मिलती है बैंके जो आपको जिरो बलंस खाता प्रोवाइट कराएं और आपको मंतली इंट्रेस्ट दें तो इस प्रकार की सारी सर्विस मिलती है बुलकुल फिरी में तो घर बेठे और एक ही जगह सब सर्विस का लाव लेने के लिए हमारी वेबसाइट पर जाएगा उसका लिंक की डिस्क्रिस में डाल दिया है वेबसाइट का नाम है credit.com मैं मिलता हूँ किसी नेक्स वीडियो में